बहुत से कैंडिडेट जेटेट का फॉर्म भरने में बहुत सारा मिस्टेक कर गए हैं। किसी का रजिस्ट्रेशन में गलती हो गया है और प्लस में किसी का एप्लीकेशन फॉर्म भरने में गलती हो गया है। तो ऐसे में बहुत बच्चे परेशान हैं क्योंकि किसी तरह कोई डेट भी अनाउंस नहीं किया गया है कि आपका करेक्शन का डेट कब से होगा। प्लस में आप रजिस्ट्रेशन जब कर देते हैं तो रजिस्ट्रेशन करने के बाद आपका किसी भी तरह का कोई एडिट चेंजेस नहीं कर पाओगे क्या, क्योंकि आपने वहाँ पे आधार नंबर दे दिया और जब आधार नंबर आप दे दिए हैं तो फिर से आप आधार नंबर को पुट करेंगे तो आपको वहाँ पे ऑलरेडी एग्जिस्ट दिखाएगा। तो इस तरीका से क्या है कि बच्चे परेशान हैं, वो दोबारा पेमेंट करना चाह रहे हैं लेकिन दोबारा पेमेंट भी नहीं हो रहा है। रीज़न क्या है इसके पीछे, क्योंकि आधार नंबर आप दे चुके हैं। बाकी नंबर और ईमेल तो हम लोग चेंज कर सकते हैं लेकिन आधार नंबर को हम लोग चेंज नहीं कर पाएंगे। और ऐसे में बहुत बच्चे का किसी का नेम गलती हो गया, father's name, mother's name, date of birth, और सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम किसमें हो रहा है कि कैटेगरी आपका, क्योंकि कैटेगरी ही मेन है। अगर कैटेगरी आपने गलती कर दिया है तो आप फिर कैसे उसको सुधारेंगे। आपने तो फिर जब रजिस्ट्रेशन कर दिया तो एप्लीकेशन फॉर्म में कहीं किसी तरह का रजिस्ट्रेशन फॉर्म को एडिट करने का ऑप्शन नहीं दिया गया है। पेमेंट आप नहीं भी किए हैं तब भी आप एडिट नहीं कर सकते हैं अगर आपने रजिस्ट्रेशन कर दिया है तो। अगर एक बार आपने आधार नंबर को यूज़ कर लिया है तो उसके बाद आप उसको फिर से यूज़ नहीं कर पाओगे। तो देखिए इस वीडियो में हम आपको ये सॉल्यूशन बताएंगे कि एक्चुअल में आप इसको कैसे करोगे। अगर आपका कैटेगरी, डेट ऑफ बर्थ या कुछ भी एड्रेस वगैरह जो भी रजिस्ट्रेशन वक्त आपने किया है वो सब कैसे आप उसको सुधार सकते हैं और क्या क्या सुधार सकते हो, है ना। देखो करेक्शन डेट तो कंफर्म आएगा, आप इसके लिए निश्चिंत रहो, टेंशन में होंगे बहुत बच्चे टेंशन में, क्योंकि जेटेट का जो फॉर्म है आठ साल के बाद आया है, सात साल के बाद। तो ऐसे में क्या है कि बच्चे का गलती हो गया है, गलती होने के बाद फिर उन लोग टेंशन में है कि अब हम कैसे करें, क्या करें, कैटेगरी ही मेरा गलती हो गया है। तो आपको इस वीडियो में ये चीज़ पता चल जाए कि आपको क्या क्या सुधार सकते हैं जब करेक्शन डेट आएगा तब, है ना। और अभी किसी तरह कोई करेक्शन नहीं हो पाएगा। आप इसके लिए आपको हम एक उपाय बताएंगे। देखिए जो यहाँ पे आपको स्क्रीन पे दिखाई दे रहा है ईमेल और जो Phone No., Phone No. पे भी आप कॉल कर सकते हैं। जल्दी तो लगेगा नहीं और लगेगा भी तो जल्दी रिसीव नहीं करते हैं। मेनली आप ईमेल आईडी पे आप ईमेल अच्छे से कर दीजिए जो भी आपका प्रॉब्लम है, क्योंकि इसमें साफ साफ लिखा हुआ है कि रजिस्ट्रेशन नंबर या एप्लीकेशन फॉर्म में किसी तरह कोई क्वेरी है तो आप पूछ सकते हैं, है ना। तो आप पहले ईमेल कर दीजिए, उसके बाद आगे प्रोसेस, अभी टाइम है पेमेंट करने में तो आप पेमेंट को अभी छोड़ दीजिए एक से दो दिन तक, जो भी आप जब तक लास्ट एक से दो दिन पहले आप पेमेंट कर दीजिए, कुछ दिन आप वेट कर लीजिए, ठीक है। तो देखिए पहले हम बात करते हैं कि करेक्शन और एडिट आप कैसे करोगे और ये कब से स्टार्ट होगा। तो देखिए बाईस तक डेट है, मे बी डेट को आगे एक्सटेंड किया जाएगा फॉर्म भरने का, है ना, एक दो दिन या पाँच छः दिन और एक्सटेंड किया जा सकता है। अगर नहीं किया गया तो आप थ्री डेज बाद, थ्री डेज के बाद आप क्या करोगे कि आपका करेक्शन डेट आ जाएगा। क्योंकि करेक्शन डेट में देखिए कि हम लोग जब सहायक आचार्य वाला एग्जामिनेशन फॉर्म भर रहे थे तो उस दौरान भी हम लोग को रजिस्ट्रेशन करने के बाद रजिस्ट्रेशन में किसी तरह कोई एडिट का ऑप्शन नहीं था, है ना। लेकिन आप देखे थे कि उसमें फिर से करेक्शन का डेट आया था और करेक्शन में वहाँ पे क्या क्या किया गया था, क्योंकि वो भी जेएसएससी के थ्रू था, है ना। तो ये जेटेट झारखंड के थ्रू है, तो झारखंड में क्या क्या कैसे होता है, तो उसी के अकॉर्डिंग हम आपको बताएंगे आप क्या क्या चेंज कर सकते हो। तो देखिए चेंज क्या क्या कर सकते हो उसके लिए हम आपको बता रहे हैं। फर्स्ट तो आप देखो नेम को चेंज नहीं कर पाओगे, ठीक है, नेम हो गया, डेट ऑफ बर्थ हो गया, ये सब आप चेंज नहीं कर पाओगे। ईमेल हो गया आपका, ओके, Phone No. हो गया, और फादर्स नेम हो गया आपके, मदर्स नेम हो गया, है ना। ये सब जो हम आपको ये लिखे हुए हैं इस चीज़ को आप चेंज नहीं कर पाओगे। और देखिए ये सब चेंजेज अगर आप नहीं हो पा रहा है, बहुत बच्चे का ये सब में गलती हुआ होगा, लेकिन ये सब आप चेंज करेक्शन में भी आप नहीं कर पाओगे। लेकिन अब इसका उपाय क्या है, तो देखिए इसके लिए आपको क्या है ना कि कुछ प्रूफ लेकर जाना होगा, जिस दौरान आपका अगर इसके थ्रू जॉब लगेगा तब, ठीक है, तो आपको प्रूफ लेकर जाना होगा, इससे उतना ज़्यादा आपका इशू नहीं होगा, है ना। आपके पास डेट ऑफ बर्थ के लिए एडमिट कार्ड होगा टेंथ का, प्लस में और भी बहुत सारा आधार कार्ड है, पैन कार्ड है, PAN card sorry Aadhaar card हो गया, और भी बहुत सारा ऐसा ऑथेंटिक आपके पास डॉक्यूमेंट्स होंगे जिसके थ्रू आप उसको प्रूफ कर पाओगे। और ये समझते हैं उन लोग भी कि बच्चे गलती कर बैठते हैं, ऐसा नहीं है कि गलती नहीं होता। Phone No. तो खैर ये अलग मैटर है, Phone No. और Email आईडी ये सब हमारा सही ही रहता है, क्योंकि उस पर हमारा क्या आता है, मैसेज आता है। और रही बात नेम का, तो नेम में भी गलती, तो नेम के लिए भी आपके पास होता है, फादर्स नेम मदर्स के लिए भी प्रूफ होता है, तो इसके लिए आपको टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है, इसीलिए इसको चेंज करने के लिए नहीं देता। लेकिन कैटेगरी की बात करें, इसके अलावा कैटेगरी वाले में भी बहुत बच्चे परेशान हैं, तो कैटेगरी आप चेंज कर पाओगे, क्योंकि जेएसएससी का जो सहायक आचार्य वाला शिक्षक भर्ती था उसमें भी आया था करेक्शन का, तो उसमें कैटेगरी वाला दिया हुआ था ऑप्शन, तो कैटेगरी एड्रेस वगैरह आप चेंज कर पाओगे, तो इसके लिए आप फ्री रहो। और करेक्शन डेट देगा ही देगा, नहीं देना का किसी तरह कोई चांसेस ही नहीं है, एकदम हंड्रेड परसेंट आप श्योर रहिए करेक्शन डेट आपका होगा, ठीक है। और ये कब से होगा हम आपको बता दिए, बाईस के जब अगर एंड होता है, लास्ट होता है, तो उसके थ्री टू फोर डेज के बाद आप क्या करें, तो आगे क्या करें, तो आगे आपको कुछ नहीं करना है, सिंपली आप जाकर पेमेंट कीजिए, क्योंकि दोबारा आप इसको नहीं कर पाओगे क्योंकि आपने आधार नंबर दे दिया है। लेकिन पेमेंट कब करेंगे, तो देखिए पेमेंट बाईस तक लास्ट है, तो लास्ट आप क्या करोगे ना कि अट्ठारह तक आप वेट कर लो ईमेल करने के बाद, जो हम आपको ईमेल बताए हैं, और उसके बाद आप अठारह तक आप देख लो, वेट कर लो, अगर नहीं होता है तो आप अठारह को सिंपली पेमेंट कर दो। हम इसलिए चार पाँच दिन चार दिन पहले बोल रहे हैं क्योंकि पेमेंट में भी लफड़ा होता है, पेमेंट कब करें कि आपका पेमेंट अच्छा कट जाएगा, किसी तरह कोई टेंशन नहीं होगा पेमेंट में। तो पेमेंट आप उस वक्त करिएगा, सुबह में जब उठते हो आप लोग पाँच से छः के बीच में आप पेमेंट को कर दीजिए, उस दौरान ज़्यादा ये साइट बिजी नहीं रहता, आपका पेमेंट ईजिली एक्सेप्ट हो जाएगा, ठीक है। अगर एट ए टाइम नहीं होता है तो आप कुछ दिन छोड़ दो, एक से दो दिन में आपका सिंपली हो जाता है, किसी के साथ ऐसा होता है उसके लिए, लेकिन आपका मेनली पेमेंट को एक्सेप्ट कर देगा, ठीक है। तो देखिए अगर वीडियो अच्छा लगा तो लाइक सब्सक्राइब जरूर करिएगा, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर भी कर दीजिए ताकि उनको भी जो भी टेंशन होगा तो टेंशन को क्लियर हो जाए। तो टेंशन आप बिल्कुल भी मत लीजिएगा, इस तरह कुछ नहीं होगा आपका, है ना। करेक्शन डेट आएगा और Telegram चैनल से भी जुड़ जाइएगा, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया हुआ है, है ना। सो I hope कि आपको वीडियो में जो भी आपका टेंशन होगा, जो भी आप मतलब सोच रहे हो करेक्शन को लेकर, आपका क्लियर हो गया होगा, ठीक है। और करेक्शन डेट आएगा ही आएगा, आप इसके लिए एकदम बिल्कुल टेंशन फ्री रहिए, है ना। और जो बताया है वीडियो में आप उसको कंसीडर कीजिए। So bye, take care everyone.